समुद्र के नीचे क्या है? ये सवाल हर किसी के जहन में आता है. अगर आप खुद से समुद्र के नीचे जाकर इस बात को पता करना चाहते हैं, तो आपको मात्र 7,50,000 डॉलर यानि की भारती मुद्रा में 5,50,000 रुपे खर्च करने पड़ेंगे, जिससे आप समुद्र की वीडियो में हम बताएंगे कि समुद्र के नीचे क्या है? बने रहे इस वीडियो के साथ, धरती के 71% हिस्से में समुद्र फैला हुआ है, जो अपने भीतर ना जाने कितने ही रहे से समेटे हुए है. आज तक इंसान समुद्र का सिर्फ 5% हिस्सा ही देख पाया है, जबकि बाकी बचे हिस्से में क्या कुछ छिपा हुआ है? इस अबारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि समुद्र के पानी के अंदर क्या है? लाखो करूडों अंगिनत जीवों से भरा या समुद्र अपने भीतर क्या कुछ समेटे बैठा है? समुद्र के नीचे क्या है यह जानने से पहले हमें यह पता करना होगा कि समुद्र बना कैसे होगा और यह धरती के इतने बड़े हिस्से में कब और कैसे फैला अगर वैज्यानिकों की माने तो समुद्र का जन्म आज से लगभग पचास से सो करूर साल के बीच हुआ होगा जब धरती बिल्कुल थंडी हो चुकी थी और शुद्र ग्रहों और उलकापिंडों की टकर से उसकी सत्या पर विशालका एक गड़ों का निर्माड हो चुका था धरती के ठंडे होने के साथ साथ उसके उपर गैस के बादल बनना शुरू हो गए जिससे धरती पर लगातार कई महीनों तक मूसला धार बारिश होती रही इस तरह आसमान से लगातार पानी बरसने के कारड धरती पर मौजूद गड़े भरने लगे और उन्होंने सम्द्र क रूप ले लिया। पृत्वी पर पानी लाने का काम शुद्ग्रण, उलकापिंडव और कॉमिट ने किया था जो बर्फ के रूप में धरती पर पानी लाते थे और पृत्वी की सथे से टकरा कर बर्फ के टुकडे चारो तरफ बिखेर देते थे इस तरह विविन रूप से धर्ती पर जमा हुए पानी ने विशालकाई समुद्र का रूप धार कर लिया समुद्र में प्रशांत महासागर को सबसे गहरा माना जाता है जिसकी ओसत गहराई 3,939 मीटर मापी गई है विविन जीवजन्तूओं का घर समुद्र के नीचे अनिको प्रकार के जीवजन्तू और मचलिया निवास करती है जिने देखबाना भी इंसान के लिए संभव नहीं है आज तक मनुष्य ने जितने भी समुद्री जीवों को देखा है वैं सिर्फ 5 प्रतिशत हिस्से के अंतरगत आने वाले कुछ जीवों में से एक है असल में समुद्र के अंदर इतनी प्रकार के जीवजन्तू और उनकी विविन प्रजातिया निवास करती है कि उनके बारे में वैग्यानिक भी ठीक ठाक अंदासा नहीं लगा सकते है जीवों की खोज करने में काम्याब हुए हैं जो सेकड़ों साल से धर्ती पर मौजूद हैं समुद्र के अंदर सिर्फ जीवजन्तू ही नहीं बलकि अनेकों प्रकार के पीड़ पौधे और वनस्पती भी मौजूद है जो प्रत्वी को बड़े पैमाने पर ऑक्सिजन उपलब्द करवाते हैं इतना ही नहीं समुद्र की गहरायों में अदुभुत और विचित्र प्रकार के दुर्ला पेड़ पौधे और बैक्टीरिया मौजूद है जिने देखकर व्यज्यानिक भी हैरान है समुद्र के सिर्फ पंच प्रतिशत हिस्से में ही 35,000 से ज्यादा अलग-अलग प्रजाती के बैक्टीरिया 5,000 से ज्यादा वाइरस और डेड़ लाग से ज्यादा एक कोशे के पौधे मौजूद है इस बात से आप अंदासा लगा सकते हैं कि प्रत्वी पर मौजूद 71% समुद्री हिस्से में क्या कुछ और कितनी प्रकार के बैक्टीरिया और वाइरस मौजूद होंगे समुद्र के अंदर स्पर्म वेल और शार के अलाब अभी कई विशालकाय मचलियों की प्रजाती मौजूद है जो दिखने में बिहद डरावनी है वेग्यानिकों की माने तो समुद्र के अंदर गेहराई में ड्रैगन की तरह दिखाई देने वाली विशालकाई मचलियां निवास करती हैं जबकि यह समुद्र चमकीली लेंप जैसी आंखो वाली और भयानक जबड़ों वाली अलग-अलग मचलियों की प्रजाती का घर है आपको जानकर हैरानी होगी कि समुद्र के नीचे रंग बदलने वाले अनिको प्रकार के जीब भी रहते हैं जिन मेंसे कुछ तो बिलकुल पारदर्शी और कुछ बेहत खतरनाक होते हैं समुद्र में इतनी ज्यादा मचलियां मौजूद हैं कि रोजाना लाखो मचलियों को पकड़ने पर भी उनकी संख्या में बहुत ज्यादा कमी नहीं आएगी इस समुद्र में सिर्फ मचलियों की ही नहीं बलकि विशालकाय सापों के भी लाखो प्रजातियां रहती हैं जिसमेंसे कुछ प्रजातियां बेहत विशाली और खतरनाक होती हैं हलाकि समुद्र के अंदर सांपों को खोज पाना अपने आप में बहुत ही चुनोती वाला कारी है क्योंकि समुद्री सांप अक्सर चटानों और जली पौधों के बीच छिपे हुए रहते हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि समुद्र में विशालकाय अनकोंडा होने की भी संभावना जताई जाती है वैज्यानिकों की माने तो समुद्र में सूनवाले अनिको प्रकार के आक्टोपस प्रजातियां रहती हैं इसके लावा यहां कीडे मोकोडे और जिंगों की करूर किसमें मौजूद हैं समुद्र के अंदर कमल के फूल की तरह दिखाई देने वाले अलग-अलग प्रकार के रेंगते हुए फूल, ब्लड रेड, समुद्री फैनी और सेकडो भुजाओं वाले पौधे, कूरल और शैवाल पाए जाते हैं समुद्र में सबसे गहरी जगय पश्यमी प्रशांत महासागर में समुद्र की सबसे गहरी जगय मौजूद है, जिसे मारियाना ट्रेंच के नाम से जन जाता है इस जगय की सबसे गहरे पॉइंट को चलेंजर डीप कहा जाता है, जिसकी गहराई 10902 से 10929 मीटर तक मापी गई है समुद्र की इस गहरी जगय पर इतना ज्यादा अंदकार होता है, कि वहां किसी भी चीज को देखने के लिए स्पेशल चश्मे पहनने की ज़रुत पड़ती है इस जगह पर ना तो सूरी की रोशनी पहुँच सकती है और नहीं कोई कृतिम प्रकाश, हलाकि एडवांस टेक्नोलोजी की मदद से वग्यानी हर वक्त इस एरिया पर निगरानी बनाई रखते हैं यहाँ पानी का दवाव इतना ज़्यादा होता है कि किसी भी नॉर्मल इंसान के लिए यहाँ तक पहुचपान और जीवित वापस लोटना बहुत ही मुश्किल काम है यही वज़य है कि चैलेंजर डीप में अब तक गिंती के सिर्फ कुछ लोग ही गए हैं आपको बता दे कि समुद्र का यह हिस्सा एवरेस्ट की चूटी से भी ज़्यादा गहरा है अगर एवरेस्ट के पहाड को उल्टा करके चैलेंजर डीप में डाल दिया जाए तो वह गहराई में पहुचने से पहले ही तीन किलोमीटर की दूरी पर खत्म हो जाएगा इतना ही नहीं, समुद्र की इस गहरी जगे पर जाने के लिए काफी ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रुत परती है यहाँ पहुचने के लिए आपको साथ लाख 50000 डॉलर धनराशी खर्च करनी होगी इसके साथ ही इतने ज्यादा पैसे खर्च करने पर आपकी जान की सेफटी की जिम्यदारी खुद आपके उपर होगी हलाक इतनी गहराई और अंधेरे वाली जगह पर भी कई प्रकार के बैक्टीरिया, मचलियां और जीवे जिन्दा रहते हैं जो कई दिनों में एक बार खाने की तलाश में पानी की सतय तक जाने की कोशिश करते हैं इन जीवों ने खुद को मुश्किल परिस्थितियों में जिन्दा रखने की कला सीख ली है जिसकी वज़े से सी लेवल से इतनी गहराई में भी उन्हें कुछ नहीं होता है वैज्यानिकों की माने तो इस जगे पर सालों पहले विलुक तो हो चुकी विशालकाय मचली की परजाती मेगलोडोन शार्क हो सकती है जिसके जबड़ी का साइज ही आज की शार्क और वेल मचली से कई गुना बढ़ा था समदर के अंदर ज्वालमखी और गोफाएं समदर उपर से देखने पर जितने शांत और नीले दिखाई देते हैं इसके अंदर की दुनिया उतनी ही ज्यादा रंगेन और उथल पुथल से भरी होई है आप सोच भी नहीं सकते हैं कि समदर के नीचे गोफाओं से लेकर सक्री ज्वालमखी तक मौजूद हैं समदर के अंदर कई रहसिमई और विशालकाएं गोफाएं मौजूद हैं जिनका निर्माण समदर की विशाल लहरों और पानी के कटाव की वजह से होता है इतना ही नहीं समुद्र में कोफा के साथ साथ अंगिनत सुरंगें भी मौजूद हैं जिन में से कुछ सुरंगों तक इंसान ने भी अपनी पहुँच बना ली है मेकसिको की समुद्री सुरंग परेटन और एडवेंचर करने वाले लोगों के लिए सबसे मन पसंद जगों में से एक है जहां आप गहरायों में पानी के अंदर मौजूद गोफाओं में तैराकी का आनंद उठा सकते हैं समुद्र में सक्रिय जौलमखी की भी बहुत बड़ी संख्या है जिन से निकलने वाला गर्म लावा समुद्र के अंदर नली जैसी गोफाओं की रचना करता है हवाई में समुदर के अंदर जौलम की विस्पोर्ट से बनी गुफाएं मौजूद हैं जिनकी आकरती बेहत पतली और नली जाची है इसी तरह चीन के गहरे समुदर में मौजूद रैनवो केव परेटन और एडवेंचर के लिए आम लोगों के बीच काफी ज्यादा मशूर है जो कुछ साल पहले समुदर का जलिस्तर कम होने की स्थी में आम लोगों की नजर में आई थी इसके बाद इस गुफा को परेटन को बढ़ावा देने के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा जहां रंगीन दीवारें देखने को मिलती है इस रैनवो गुफा की लंबाई 240 मीटर है जो समुदर की खूबसूरत और रहस्यमाई दुनिया देखने का एक अच्छा विकल्प है समुदर के अंदर मौझूद सक्रिय जॉलमुखी में भी विस्फोर्ट होता है जो पानी के एक सिमित इलाके को गर्म रखने का काम करता है इसके लावा विस्फोर्ट से निकलने वाला लावा और अन्यखनिस तत्व समुदर के पानी को जरूरी पोशक तत्व प्रदान करते हैं जिससे खारे पानी में भी अन्यको प्रकार के शैवाल और जली पौधे पनप जाते हैं समुदरी ज्वालमखी वैक्टिरिया और वाइरस को जिन्दा रखने का भी काम करते हैं और इसका गर्म पानी कई जीवाँ और मचलियों के रहने के लिए बिलकुल अन्कूल होता है कई बार समुदरी ज्वालमखी में विसफोट इतना तेज होता है कि उसकी वजह से उची-उची लहरों और सुनामी का जन्म हो जाता है ऐसे में कई बार समुदरी ज्वालमखी खत्रनाग भी साबित हो जाते है उची-उचे पहाड़ों का घर यह तो हम सभी जानते हैं कि प्रथी पर उचूँचे पहाड और खूपसूरत परवती शंकलाई मौजूद हैं जिनमें माउंट एवरेस्ट से लेकर अनिको विशालकाई पहाड शामिल हैं लेकिन क्या आपको पता है कि जमीन की तरह ही समुद्र के अंदर गहरायों में भी उचे-उचे पहाड मौजूद होते हैं जिनें देखना अपने आप में अदभुत अनुभव होता है समुद्र के अंदर मौजूद सबसे लंबे और उचाय वाले पहाड को माउना किया माउंटेन के नाम से जान जाता है जो हावाई में प्रशांत महासागर के एक बड़े हिस्से में फैला हुआ है इस पहाड को हावाई के द्विप से भी देखा जा सकता है जो पानी के उपर तैरता हुआ दिखता है लेकिन यह पहाड जितना पानी की सते से उपर मौजूद है उतना ही इसका आधिस से ज़्यादा पानी के अंदर समुद्र में डूबा हुआ है अगर माउना किया माउंटेन जमीन पर मौजूद होता तो प्रिथवी की सबसे उची चोटी होने का ताज माउंट एवरिस्ट के सिर नहीं बलके इस सपहाड के पास होता समुद्र के अंदर मौजूद माउना किया की उचाई 6,000 मीटर है जबकि समुद्र की सतह से उपर इसकी उचाई 4,205 मीटर है इस हिसाब से अगर पूरे के पूरे माउना किया पाहाड की लंबाई को मापा जाए तो इसकी कुल उचाई 10,210 मीटर तक हो जाती है हलाकि समुद्र के अंदर गहराई तक मौजूद होने के बावजूद भी इस पाहाड की चोटी असल में एक जोलम खी है जिसमें सालों पहले वे स्पोर्ट हुआ करता था ठीक इसी प्रकार समुद्र में हजारों छोटे बड़े पाहाडों को खोजा जा चुका है जिनकी संख्या एक लाख से भी ज्यादा हो चुकी है आम तोर पर समुद्र के अंदर पाए जाने वाले पाहाडों की उचाई एक से तीन किलोमीटर की बीच होती है जिनका ज्याततर हिस्सा पानी के अंदर ही डूबा रहता है हाला कि कुछ पाहाड समय के साथ पानी से बाहार आ जाते हैं जिसका मुख्य कारड जल स्तर का कम हो जाना होता है आपको बता दे कि दुनिया भर में मौजूद आईलेंड्स यानि दूपों का जन समुद्री पाहाडों के पानी से बाहार आ जाने के कारड हुआ है जिनका आकार अकसर चप्टा होता है हवाई दीप का निर्माण भी समुद्री पाहाड के पानी से बाहार आ जाने के वज़े से ही हुआ है जो आज परिटको के लिए पहतरीन टूरिस्ट प्लेस में से एक बन चुका है मद्य सागर के अंदर दुनिया की सबसे विशालकार परवत शंखला मौजूद है जिसके लंबाई 64,000 किलो मीटर है समुद्र के नीचे भी बहती है नदिया आज तक आपने सिर्फ यही सुना होगा कि दुनिया भर में बहने वाली नदिया पहाडों और गलीशियर से निकल कर आखिरकार समुद्र में मिल जाती है जहां उनका सफर खत्म हो जाता है लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि जमीन की तरह ही समुद्र के अंदर भी रहसमई ढंक से नदियां बैती है जो अलग-अलग प्रकार की धराओं को पैदा करती है गल्फ स्ट्रीम या गल्फ की धरा को दुनिया की सबसे विशालकाई समुद्री नदी का दर्जा दिया जाता है जिसमें बहने वाला पानी गर्म होता है ये धारा मेकसिको की खाड़ी से उत्पन होती है जिसकी वजह से इसे गल्फ स्ट्रीम के नाम से जाना जाता है समुद्र के अंदर बहने वाली इस गर्म नदी की वजह से उत्तर अमिरका के पूरवी तट से लेकर यूरोप के पश्मी तट तक तापमान गर्म रता है जो प्रिथी की जलवाई को परिवर्तित करने में एहम भूमिकने वाने का काम करती है समुद्र के अंदर बहने वाली इस नदी को गूबल मैप पर भी देखा जा सकता है जो इतनी बड़ी है कि अगर दुनिया की सभी नदियों का पानी एक साथ मिला दिया जाए तो भी गल्फ की धारा का पानी ज्यादा होगा गल्फ की धारा की तरह ही दुनिया के अलग-अलग देशों के समुद्री इलाकों के अंदर अनिको नदिय बैती है जिने ब्राजिल की धारा, जापान की धारा और उत्री प्रशांत सागरी धारा के नाम से जाना जाता है नदियों का निर्माड मुख्य रूप से तीन वजह से होता है, जिसमें समुद्र के पानी की डेंसिटी यानि घनत्व होता है, जबकि एक घनत्व वाला पानी एक दूसरी से मिलता है, तो उसकी वज़े से समुद्र के अंदर अलग से एक नई धारा निर्मित हो जाती है, के कारड अलग-अलग दिशाओं में गल्फ की धारा बनने लगती है, कूरी कचरी का घर, समुद्र के अंदर चाहे कितनी ही रहसिमई और अध्भुत चीज़ा मौजूद है, लेकिन समुद्र के अंदर एक ऐसी चीज भी मौजूद है, जो इंसानों की वजह से खठा हो रह जो समुद्र में सिर्फ मानवी कचरा ही नहीं, बल्के अंत्रक्ष से भी कूडा फेका जाता है, जिसमें साटिलाइट से लेकर वेविन रॉकेट और स्पेस क्राप्ट शामिल है, जो इक एसी जगे है, जो इस्पेस में खराब होने वाली सभी चीजों को डंप कर दिया जा इस तरह समुद्र में मानव निर्मित कच्री की संख्या भी दिन वा दिन बढ़ती जा रही है। जिसकी वचे से समुद्री जीवजनतुओं का जीवन खत्रे में पढ़ रहा है। अगर मनुष्य ने अपनी गतविदियों पर रोक नहीं लगाई तो आने वाले समय में समुद्र में मौजूद और प्राकर्तिक चीजें धीरे धीरे नश्ट होती चली जाएंगी। अब तो आप समझी गए होंगे कि समुद्र के अंदर क्या कुछ मौजूद है। अगर आप